अभी अभी जो तस्वीरें आपने देखी, ये तस्वीरें सब कुछ बताने के लिए काफी हैं। ये बताने के लिए काफी है कि नरेंद्र Modi का जो जलवा है वो पूरे देश में किस तरीके से है। आप किसी भी राज्य में चले जाइए, वहां पर बीजेपी की सरकार हो या ना हो, लेकिन अगर नरेंद्र Modi की एंट्री हो गई तो फिर इसी तरीके से लोग रोते हुए, बिलखते हुए, उनके सामने हाथ जोड़ते हुए, भावुक होते हुए, उनको प्रणाम करते हुए नजर आते हैं। सबसे पहले ये वीडियो देखिए जिसमें एक बच्ची ने हाथ में तस्वीर ले रखी है। इस बच्ची के बराबर में एक महिला खड़ी है, उसने भी हाथ में तस्वीर ले रखी है। और सोचिए, भरे मंच से नरेंद्र Modi की नजर इन दोनों पर पड़ती है और फिर ये आदेश देते हैं SPG को, और उसके बाद जो कुछ भी होता है वो आपके सामने है। तस्वीरें Modi तक पहुंच जाती हैं और उसके बाद Modi कितने प्यार से इस बच्ची का अभिवादन करते हैं, ये बड़ा दिलचस्प है। और तस्वीर लेने से पहले भी नरेंद्र Modi कहते हैं कि बेटा तुम रोना बंद करो, मैं तुम्हारी ये तस्वीर ले लूंगा, तुम रो मत, मेरी टीम के लोग जाइए भाई, बच्ची से तस्वीर ले आइए। ये नजारा है बंगाल का, जिसमें नरेंद्र Modi को देखकर महिला भी रोने लगी और ये बच्ची भी भावुक हो गई।
बेटी आप हाथ नीचे करो, मैं आखिर में इसको ले लूंगा आपसे। आप हाथ नीचे करो, मैंने देख लिया है। आप बड़े प्यार से चित्र बना के लाई हो, मेरी टीम आकर के ले लेगी। बेटा रोना मत, रोना मत बेटा, बस मुझे मिल जाएगा बेटा। Thank you, thank you बेटा, thank you.
ये नजारा है सब कुछ समझाने के लिए कि नरेंद्र Modi एक ऐसा व्यक्तित्व है जिनको अपने सामने साक्षात देखकर लोग इसी तरीके से भावुक हो पड़ते हैं। वो अलग बात है कि विपक्ष इसे मुद्दा बनाकर कह रहा है कि ये ड्रामेबाजी है। इन सब के अलावा अब जरा ये तस्वीरें देखिए, कैसे महिलाएं नरेंद्र Modi के सामने झुककर उन्हें प्रणाम कर रही हैं और बदले में नरेंद्र Modi भी किसी के सिर पर आशीर्वाद के तौर पर हाथ रख रहे हैं तो किसी को खुद झुककर प्रणाम कर रहे हैं।
ये तस्वीरें, ये वीडियोस बताने के लिए काफी हैं कि नरेंद्र मोदी का जलवा किस तरीके से है और मोदी लहर दो हज़ार चौबीस में किस तरीके से पासा पलटने में कामयाब होगी। फिलहाल तस्वीरों को आपने देखा, नरेंद्र मोदी से जुड़ी इस खबर को लेकर आप क्या राय रखते हैं, कमेंट करके जरूर बताएं।